Hi, welcome to my channel. चलिए क्वेश्चन नंबर थ्री सॉल्व करते हैं। तो ध्यान दीजिएगा, A and B working together can finish a piece of work in six days. तो ए और बी दोनों मिलकर के एक पीस ऑफ वर्क को सिक्स डेज में कंप्लीट करते हैं, फिनिश कर देते हैं, ठीक है। While A alone can do it in nine days, जहां कि ए जो है अकेले कर सकता है नाइन डेज में, ठीक है। ए भी दे दिया है, ए का कितना कर रहा है और ये दोनों का दे दिया, ठीक है। अब बोल रहा है कि how much time will B take, मतलब कि बी वाला बी जो है अकेले कितना टाइम लेगा फिनिश करने के लिए उस पीस ऑफ वर्क को। तो यहां पर हम पहले पहले क्या करेंगे कि इन दोनों के द्वारा जो टाइम लग रहा है सिक्स डेज, हम पहले निकालेंगे कि वन डे में ये दोनों मिलकर कितना कर रहे हैं, ठीक है। तो वन डे में वन डे में ये दोनों मिलकर के ए प्लस बी जितना भी करेंगे, यहाँ पर अमाउंट वर्क करेंगे जितना भी, ठीक है। मान लो कि डब्ल्यू वन कर रहे हैं और हम ये निकालेंगे फिर कि जो यहाँ पर दिया हुआ है, देखिए A alone can do it in nine days. अब वन डे में हम ये भी निकालेंगे कि वन डे में, ठीक है, वन डे में और कितना अमाउंट ऑफ वर्क ये कितना कर रहे हैं, ए ए अकेले कितना कर रहा है, तो डब्ल्यू वन मान लीजिए कि डब्ल्यू टू कर रहा है, ठीक है। तो वन डे में जब हमने इसका निकाल लिया ए प्लस बी का, और वन डे का हमें ए का भी पता हो गया डब्ल्यू टू, तो हम निकाल सकते हैं यदि हम इस डब्ल्यू वन में से डब्ल्यू टू माइनस करेंगे तो ए वाला जो वर्क है वो डब्ल्यू वन में भी है, डब्ल्यू वन में से ए वाला वर्क जो है घट जाएगा तो केवल बी वाला वर्क बचेगा। मतलब कि हम निकाल सकते हैं कि वन डे में जो वर्क होगा बी के द्वारा वो निकल जाएगा ऐसे, डब्ल्यू वन में से यदि हम डब्ल्यू टू को माइनस करेंगे तो। तो यही होल कॉन्सेप्ट यहाँ पर लगेगा जो मैं लिखने वाला हूँ, ठीक है। तो अभी के लिए हम इसको इरेज कर देते हैं, फिर हम स्टार्ट करते हैं यहाँ पर सॉल्व करना। आपको समझ में आ जाएगा बिल्कुल ही, अब बस ध्यान से देखिए। तो यहाँ पर दिया हुआ है कि time taken time taken to finish finish a piece of work, finish the piece of work, we can use piece of work is equal to six, अच्छा by by A and B both, okay, by A and B is equal to six days, okay. तो सिक्स डेज में दोनों मिलकर के सिक्स डेज में कर ले रहे हैं, तो वन डे में कितना करेंगे, देखिए सिक्स डे में ए और B one amount of work कर ले रहे हैं, तो वन डे में कितना करेंगे, यूनिटी मेथड लगाइए, सिक्स से डिवाइड कर लीजिए तो मिलेगा यहाँ पे, सॉरी डिवाइड करेंगे तो मिलेगा one upon six, one upon six, one upon six amount of work जो है कंप्लीट कर लेंगे वन डे में, ठीक है। तो यही बात सोचनी है इसी तरीके से। तो यहाँ पे लिख लेंगे हम कि इसलिए A plus B's one day work, one days, ठीक है, ये अपोस्ट्रोफी एस लगा है, ठीक है, अपोस्ट्रोफी यहाँ भी और यहाँ भी, तो अपोस्ट्रोफी एस से मतलब होता है कि का, ठीक है, ए बी का एक दिन का वर्क जो होगा वो होगा वन अपॉन सिक्स, है कि नहीं, जो हमने अभी यूनिटी मेथड सॉल्व किया वन अपॉन सिक्स होगा। तो one upon six amount of work जो है दोनों मिलकर के कर लेंगे एक दिन में। अब यहाँ पर यह भी दिया हुआ है कि A alone can do it in nine days, अब उसी काम को ए जो है नाइन डेज में कर लेगा, तो हम उसी बात को यहाँ भी लिख सकते हैं। तो गिवन पहले दिया हुआ है कि time taken to finish the same work by a alone, by A alone, ठीक है, ए के द्वारा अलोन जो कितना टाइम लग रहा है, नाइन डेज। तो ये बताइए नाइन डेज में यदि ए जो है कंप्लीट कर रहा है एक काम को, वन वन काम को जो है वन वर्क को नाइन डेज में कंप्लीट कर रहा है, तो वन डे में ये जो ए है वो कितना करेगा, ये निकालना पड़ेगा हमें, ठीक है, यही बस करना है हमें, वन डे निकालते रहना है। तो नाइन से डिवाइड कर दीजिए, मिल जाएगा वन अपन नाइन। तो इतना अमाउंट ऑफ वर्क जो है ए कर लेगा वन डे में, ठीक है, यूनिटी मेथड समझिएगा इसके आगे। तो हम इसको मिटा देते हैं और यहाँ पर यूज कर लेंगे, इसलिए is is one day work, one day's work is equal to one upon nine, ठीक है। तो ए का निकल गया वन अपन नाइन एक दिन का वर्क, और ए प्लस बी का भी निकल गया है कि एक दिन का वर्क कितना होगा वन अपन सिक्स। यदि हम ए का ए वन डे का जो वर्क है वो यदि माइनस कर दें ए प्लस बी के एक दिन के वर्क से, तो ए वाला वर्क जो है इसमें से जो इस, इसमें क्या है, देखिए वन अपन सिक्स में क्या है, ए और बी दोनों का वर्क है एक दिन का, और ए वाले में क्या है, यहाँ पर केवल ए के द्वारा किया गया वर्क है ये। यदि हम इसको माइनस करेंगे इसमें से, तो इसमें से जो ए वाला वर्क है जो कि दोनों इसमें है ना, ए और बी दोनों, ए वाला वर्क माइनस हो जाएगा, मतलब कट जाएगा, केवल बचेगा बी वाला वर्क, तो बी का वन डे का वर्क निकल जाएगा, है कि नहीं। तो वही काम करेंगे हम यहाँ पर। तो हम लिख सकते हैं बी is, B का जो है one day's work is equal to, B का जो वन डे वर्क होगा वो होगा ए प्लस बी के द्वारा जो वर्क डे हो रहा है वन डे में, means A plus B is one day, one day's work ठीक है, इन दोनों के द्वारा जो काम किया गया है उसमें से माइनस कर देंगे is one day's work, right. तो यहाँ पे जब माइनस करेंगे तो क्या मिलेगा, ए प्लस बी का कितना है वन बाई सिक्स, इसे माइनस कर दीजिए वन अपान ये नाइन, राइट। तो यहाँ पे जो एल सी एम लेना पड़ेगा फिर से, नाइन और सिक्स का एल सी एम हो जाएगा एटीन, और नाइन सिक्स डिवाइड सिक्स थ्री जा हो जाएगा, माइनस नाइन टू जा होता है, तो थ्री में से टू माइनस करेंगे तो मिलेगा आपको one upon eighteen, means one upon eighteen, one upon eighteen part of the work can be done by B alone, ठीक है। तो हम यहाँ पर फिर से लगाएंगे अब यूनिटरी मेथड और बी का ये पता कर लेंगे कि पूरा होल अमाउंट ऑफ वर्क जो है वो कितने दिन में करेगा। तो यहाँ पे कैसे लगाएंगे यूनिटरी मेथड, इस तरीके से। यहाँ पे क्या पता हो गया, यहाँ पे पता हो गया हमें कि one upon eighteen, one upon eighteenth part of the work can be done by B in in what, in one day, in one day, right. अब यहाँ पर हमें वन लाना है बस, तो वन लाने के लिए क्या करेंगे, इसको उल्टा कर देंगे इधर, तो one means whole amount of work can be done by in eighteen days. तो इसको बोलते हैं यूनिटरी मेथड। यहाँ पर ऐसे सोचना है और लिखना ऐसे है, ठीक है। तो इसको मिटा देते हैं और यहाँ पर हमारा जो है लिख सकते हैं कि hence the time taken to finish the whole work whole work by B alone, B alone is equal to, इसका उल्टा कर दिए बस, एटीन डेज, ठीक है। तो आपको सोचना है इस तरीके से, मतलब कि यूनिटरी मेथड लगाते रहना है और यूनिटरी मेथड लगाने के बाद जो रिजल्ट आता है उसको सोच कर लिख देना है यहाँ पर, ठीक है। उस तरह से मैं सारा लिख रहा हूँ। तो पहले पहले मैं क्या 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 सॉरी सॉरी <laughs> मैं क्या कर रहा है, ओके, ए प्लस बी दोनों के द्वारा जो काम हो रहा है पहले वन डे में मैंने ये निकाला, ठीक है। दोनों जो कर रहे थे वो सिक्स डेज में कर रहे थे, वन डे में कितना कर रहे हैं तो वन अपॉन सिक्स दोनों का है, ए प्लस बी का दोनों का वर्क जो है इतना है एक दिन का, और ए का जो अकेले का वर्क वन डे का वर्क है वो वन अपॉन नाइन है, इसको मैंने माइनस कर दिया इसमें से, तो केवल बचा बी का एक दिन का वर्क ये, और बी का एक दिन का वर्क जब निकल गया वन अपॉन एटीन, तो अब इससे हम यूनिटी में से लगा दिए और इसको उल्टा कर दिए तो नंबर ऑफ डेज मिल गया, ठीक है, जैसे मैं बताया था ऐसे कर सकते हैं। तो आपको समझ में आ गया होगा। तो thank you so much for watching. यदि आपको अच्छा लगा तो लाइक कर दीजिए, दोस्तों को शेयर करिए, और कोई भी डाउट होता है तो कमेंट बॉक्स में लिखना मत भूलिएगा। यदि डाउट नहीं भी है तब भी लिखिए, मेरे लिए थोड़ा सा फ़ायदा हो जाएगा मेरे लिए। Thank you so much for watching.